ओई वेलकुम स्टुटेंट इसली के आला आ ना इन खासेश इन ख्लास यह सब्जेक्ट मेंडेक्स चाहरो है फे प्रिसक्ष्ण आ क्लशेश पार आई वर एप्ष यूजी का एक इंडेटीज तो क्या आता है प्रसाइगा अगर माइनस साइगे A minus B whole square A square plus B square minus 2 every other Evaluate first 609 whole square second 725 whole square solution first 609 whole square 609 600 plus 9 whole square अब देके हैं 6,000 जो है वह A की जगार इसकते हैं और 9 को B की जगार इसकते हैं और को हमसा काम में कुश्करेंगे A plus B whole square क्या होता है A square plus B square plus 2 9 A multiply B 600 whole square plus 9 whole square plus 2 multiply 600 multiply 9 so आपको रहें यह जाएगा 3 6 0 0 0 0 क्योंकि 600 multiply by 600 600 multiply 3 तरें करें के 2 तरें करें के plus 51 plus 9 to the 18 18 इसे multiply करें आपको 600 multiply करें 1 0 8 0 0 इसे एक तरें के प्रें आएगा 8 1 8 0 7 7 सेकंड देखें 725 whole square लिख सकते हैं 700 plus 25 whole square अब A की लगप अब क्या है 728 और B के लगप क्या है 25 इसको कौन सा पाम्मुला युस क्या हैंगे A plus B, O square जाएं, B square plus B square plus 2 multiply A multiply B ताब परें 700 multiply 7, A तो जाएगा 4, 9, 0, 0, 0, 0 25 पर स्वार करेंगे हो जाएगा 625 25 प्लस 25 को multiply 50 होगा 15 मैं किसे multiply रहना है 700 परेंगे क्या रहा है 3, 5, 0, 0, 0 3, 5, 0, 0, 0 अट रहें क्यों हो जाएगा 5, 5, 2, 5 रहें प्लसप्ण से लेटें यूजिद आइट प्लस A minus B whole square equal to A square plus B square minus 2 evaluate फर्स लिखा है फर्स लिखा है 491 इसका सेलूशन देखें 491 दिखा है तो आप इसको लिख सकते हैं 500-9 होल स्कॉर है तो होल स्कॉर रहेंगे 500-9 को सौल पर लिए क्या है एगा 491 अब हमें पिल किया एक ज़ब क्या मिला 500 और बी की ज़ब पे 9 हम उड़ा ही उसका है A-B whole square अधिकेंगे 500 whole square plus 9 whole square minus 2 multiply 500 multiply 9 500 को मुल्टिप्लाइए तो ताइप करेंगे तो जायाएगा 2 5 0 0 0 0 प्लस 18 1 माइनस तो को मुल्टिप्लाइए 500 पर गरेंगे हो जायाएगा 1000 को मुल्टिप्लाइए 9 पर गरेंगे हो जायाएगा 9000 करना है उन दोनों बैलों को पर गरेंगे हो जायाएगा 2 5 0 0 8 1 माइनस 9 00 0 माइनस करते हैं तो जायेगा तो जायेगा यह तेन होगा जायेगा सेक्ड इसना 289 whole square 289 को आपके लिखेंगे 289 को आपके लिखेंगे 300 माइनस 11 whole square है यहादी क्या मना हैंगे whole square 300 minus 11 whole square A की जबाप क्या है 300 और B की जबाप क्या है 11 यह हो जायेगा 300 whole square plus 11 whole square minus 2 multiply 300 multiply 11 स्वाल करते हैं 300 का मुटिप्लाई 2 ताइब करना है 300 multiply 300 तो जायेगा 9 0000 plus 11 whole square 121 minus 2 multiply 300 तो करने के 600 होगा 600 multiply 11 6 6 00 करना क्या होगा तो इन दोनों बहुत करेंगे बाद मिसको minus करेंगे तो इस को एट करते हैं आएगा 9 0 1 2 1 इस minus करेंगे 6 6 00 2 0 0 minus करते हैं होगा 1 2 यहां होगा 11 11 से 6 मानस करेंगे होगा 5 यहां होगा 9 9 से 6 मानस करेंगे 3 और यहां होगा 8 हमाना आसर आएदा 8 3 5 2 1 लास्ट उच्चर देखें इवाइबूरेट देखर इवाइबूरेट 49 मुल्टिप्लाई 51 49 मुल्टिप्लाई 51 फुर्पेट परना है फुर्पेट नहीं को आपके हैं 50 minus 1 और 51 परनी सिक्टे हैं 50 plus 1 एक किस पॉर्म में हैं A minus B A plus B कौन सा पॉर्म देखेंगे A square minus D square A की जलाप पर क्या होगा 50 50 का square minus 1 square 50 का square परनी सिक्टे हैं 2, 5, 0, 0, 0, minus 1 पर जाएगा 4, 9, 9, 9 और लास्ट कुछन देखें इवाइट पूरा जाएगा है 30 multiply 32 30 multiply 32 30 को आप्टिया नहीं सकते हैं 31 minus 1 और 32 को आप्टियों होगे 31 plus 1 किस पॉर्म में मन क्या A minus B A plus B क्या कमड़ा होगे A square minus B square A की ज़र को पुर्चा होगा 31 और ली की ज़र को क्या होगा 1 इसको लिखिंगे 31 whole square है minus 1 31 का multiply 31 आपको पुर्म में गेने 961 minus 1 और solve करेंगे तमारा answer दैवाइने 16 इस तरह से इस एकसाइज में कुछ खामूले लर्ण करना होगा जैसे A plus B whole square क्या होता है A square plus B square plus 2AB दूसरा फामूला होगा A minus B whole square A square plus B square minus 2AB और थार फामूला है A square minus B square A square minus B square क्या होता है A plus B into A minus B थामूले इस तुरे